आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मित्रों, आज लिसोड़े की चर्चा करेंगे। घरों में सब्जियाँ बनाने के लिए आप लिसोड़े को इस्तेमाल में लाते होंगे। हाईली न्यूट्रिशियस होता है। Cordia_myxa Boraginaceae कुल का ये प्लांट है। सिंपल leaves आप इसके देख पा रहे होंगे। वात, पित्त, कफ तीनों के शमन के लिए इसका उपयोग किया जाता है। साथियों, इसकी छाल, छाल का डिकॉक्शन हम बनाकर पीते हैं तो कफ और पित्त दोनों का शमन करता है। पाँच ग्राम छाल का डिकॉक्शन आप बना लीजिए। सभी प्रकार के कफ और पित्त की समस्या को ठीक करता है। पुराने जमे हुए लंग्स में कफ को भी दूर निकालता है। अस्थमा या ब्रोंकाइटिस की समस्या हो उसको भी ठीक करता है। हार्मोनल डिसरेगुलेशन हो गया हो, मेनोरेजिया की अगर समस्या हो उसको भी ठीक करता है। और बढ़े हुए पित्त के कारण ट्यूमरस ग्रोथ हो गई हो, कैंसर बन गया हो, फोड़ा हो गया हो, घाव भर नहीं रहा हो तो इसके काढ़े से धोना चाहिए। साथ ही साथ इसके काढ़े का सेवन भी करना चाहिए। एंटी कैंसर पोटेंशियल इसके डिकॉक्शन के अंदर होता है, इसके काढ़े के अंदर होता है। बहुत अच्छा कार्य करते हुए आसानी से healing करता है। सभी प्रकार के हार्मोन्स को रेगुलेट करता है। बढ़े हुए थायराइड को भी कंट्रोल करने का कार्य करता है। हार्मोन जब बैलेंस हो जाते हैं तो थायराइड की समस्या भी धीरे-धीरे ठीक हो जाती है। मित्रों, इसके पत्र जो आप देख रहे हैं, पत्र का डिकॉक्शन बनाकर आप सेवन करते हैं तो बुखार को ठीक करने का कार्य करता है। एनाल्जेसिक है, एंटीपायरेटिक है और एंटी इन्फ्लामेटरी है। सूजन कहीं हो गई हो तो इसके पत्र का पेस्ट बनाकर पुलटिस बांध देनी चाहिए और साथ ही साथ इसके काढ़े का सेवन भी करना चाहिए। इसका जो फल है वो वात और पित्त दोनों के शमन के लिए उपयोग में आता है। मित्रों, इसका जो फल आप देख रहे होंगे, इसका जो फल है जब ये कच्ची अवस्था में होता है तो हम इसकी सब्जी बनाकर उपयोग में लाते हैं और जब ये पक जाता है तो मीठा होता है और इसको हम आराम से चूस के भी खा सकते हैं। इसके सुखाने के बाद इसका पाउडर बना लीजिए और उस पाउडर को मिश्री के साथ बनाकर, पाक बनाकर भी आप सेवन कर सकते हैं। सभी प्रकार के जॉइंट पेन को दूर करता है। यूरेथ्रा का पेन हो उसको भी ठीक करता है। कमर का दर्द हो उसको भी ठीक करता है। और गर्दन में दर्द हो जाता है कई बार लंबी अवस्था में बैठने के कारण, शरीर के पोस्चर प्रॉब्लम के कारण, या गर्भावस्था से निकलने के बाद जो शरीर की कमजोरी होती है, वीकनेस होती है, उसको दूर करने के लिए भी इसका उपयोग कर सकते हैं। आसानी से सभी प्रकार की कमजोरी को दूर करता है, शरीर को पोषण देने का कार्य करता है। माताएं बहनें जो शिशुओं को दुग्ध पोषण कराती हैं, वो भी आसानी से इसका सेवन कर सकती हैं। शरीर के मिनरल्स की कमी को पूरा करते हुए सभी प्रकार से पूरी तरह से सेफ़ है, इफ़ेक्टिव भी है और आसानी से आप कहीं भी मार्केट में आपको इसके फल जब कभी मौसम में देखने को मिले तो आप फल ले आइए, उनका सेवन कीजिए, सब्जी बनाकर सेवन कीजिए। सभी प्रकार का पोषण देने का कार्य करता है, कमजोरी को दूर करने का कार्य करता है, कार्डियो प्रोटेक्टिव होता है, पित्त की समस्या पूरी तरह से ठीक हो जाती है। कई बार मित्रों वृद्धावस्था में लंग्स वीक हो जाते हैं और हम लोग कफ को एक्सपेल नहीं कर पाते हैं, कफ को थूक नहीं पाते हैं। ऐसे अगर व्यवस्था बन गई है, बच्चे होते हैं, बच्चे को एक्सपेल नहीं कर पाते हैं, थूक नहीं पाते हैं, तो उनको भी अगर आप इसके फल और पत्र दोनों का काढ़ा बना कर देंगे तो आसानी से लंग्स के अंदर से कफ को पतला करके निकाल देता है, बार बार बुखार को नहीं होने देता है। नेचुरली एंटी ट्यूबरकुलर एक्टिविटी इसके फल की और इसके पत्र की होती है, आप उसको उपयोग में ला सकते हैं। मित्रों, कई बार जनरल body वीकनेस के कारण एसी सूट नहीं करता है, ऑफिस में बैठते समय चेस्ट पेन हो जाता है, कंजेशन हो जाता है और सांस लेने में दिक्कत आती है, तो लंग्स को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए, उनकी वीकनेस को दूर करने के लिए, शरीर की वीकनेस को दूर करने के लिए सीज़न में आप इसका उपयोग कीजिए। हर प्रकार से बहुत अच्छा है, आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाने का कार्य करता है। और कभी आपके दांतों में दर्द हो तो आप इसकी छाल का काढ़ा बनाकर, पत्र का काढ़ा बनाकर अगर आप गार्गल करते हैं तो दांतों का दर्द भी ठीक हो जाता है। सभी प्रकार के हार्मोनल प्रॉब्लम, वात जनित प्रॉब्लम और कफ जनित रोगों का आसानी से दूर करते हुए हमको अच्छी क्वालिटी हेल्दी लाइफ देने का कार्य करता है। जानकारी को साझा करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हो सके तो बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें। सुबह साढ़े छः बजे फिर मिलेंगे एक नए प्लांट के साथ, नए समाधान के साथ। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।